नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का सॉल्यूशन Abhishek यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में भारत के 25 हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश इस वीडियो में कवर करेंगे। अभी भारत के कई राज्यों के जो मुख्य न्यायाधीश हैं अभी बदले हैं, तो उनको भी इस वीडियो में फुल्ली अपडेटेड के साथ मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट किए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन, वर्तमान में इलाहाबाद हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो वर्तमान में इलाहाबाद हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये कौन हैं? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा राजेश बिंदल। तो राजेश बिंदल जी जो हैं ये इलाहाबाद हाई कोर्ट के जो है मुख्य न्यायाधीश हैं। अगर बात की जाए इलाहाबाद हाई कोर्ट कहाँ स्थित है, तो ये उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में स्थित है। अगर बात की जाए इलाहाबाद हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई, तो इलाहाबाद हाई कोर्ट की स्थापना जो है सत्रह मार्च सत्रह मार्च अठारह सौ छियासठ को इसकी स्थापना हुई। कहाँ हुई? तो ये हुई थी आगरा में। इसकी स्थापना जो है ये आगरा में हुई थी। कब? सत्रह मार्च अठारह सौ छियासठ में। और अठारह सौ उनहत्तर में, अठारह सौ उनहत्तर उनहत्तर में ये प्रयागराज में स्थापित हो गया। ये प्रयागराज में स्थापित हो गया, ये चीज़ आप लोग याद रखिए। सत्रह मार्च अठारह सौ छियासठ आगरा में इसकी स्थापना हुई और अठारह सौ उनहत्तर में ये पूरी तरह प्रयागराज में स्थापित हो गया। तो दोनों डेट आप लोग याद रखिए। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, वर्तमान में आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो वर्तमान में आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं कौन? प्रशांत कुमार मिश्रा। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट जो है ये भारत का जो है पच्चीसवां हाई कोर्ट है। तो भारत में जो है कुल 25 हाई कोर्ट हैं। तो आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट जो है भारत का पच्चीसवां हाई कोर्ट है। और आंध्र प्रदेश की हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई? तो आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट की जो स्थापना हुई एक जनवरी 2019 को इसकी स्थापना हुई, ये आप सभी लोग याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है, वर्तमान में मुंबई हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो मुंबई हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं कौन? दीपांकर दत्ता। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए मुंबई हाई कोर्ट के दायरे में कौन कौन से राज्य आते हैं, तो एक तो आता है गोवा और दूसरा आता है महाराष्ट्र। तो गोवा और महाराष्ट्र जो हैं दो राज्य आते हैं मुंबई हाई कोर्ट के दायरे में, तो आप लोग ये याद रखिए। और मुंबई हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई? तो मुंबई हाई कोर्ट की जो स्थापना हुई चौदह अगस्त अठारह सौ बासठ को इसकी स्थापना हुई, ये आप सभी लोग याद रखिए। चौदह अगस्त अठारह सौ बासठ में इसकी स्थापना हुई। इसके दायरे में जो है महाराष्ट्र और गोवा आता है, आप लोग याद रखिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, वर्तमान में कोलकाता हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो वर्तमान में कोलकाता हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं प्रकाश श्रीवास्तव। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए कोलकाता हाई कोर्ट की, तो कोलकाता हाई कोर्ट जो है भारत का सबसे ये पुराना हाई कोर्ट है। भारत का सबसे पुराना हाई कोर्ट कौन सा है? तो ये है कोलकाता हाई कोर्ट, आप लोग याद रखिए। कोलकाता हाई कोर्ट कहाँ स्थित है? तो पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में ये स्थित है। इसके दायरे में कौन कौन से राज्य आते हैं? तो एक तो पश्चिम बंगाल राज्य आता है और दूसरा जो है केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप आता है कोलकाता हाई कोर्ट के दायरे में, आप लोग याद रखिए।
कोलकाता हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई? तो कोलकाता हाई कोर्ट की स्थापना जो है 1 जुलाई अठारह को इसकी स्थापना हुई, आप सभी लोग याद रखिएगा। और ये पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में स्थित है। ये भारत का सबसे पुराना हाई कोर्ट है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव जो है, वर्तमान में छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं कौन? अरूप कुमार गोस्वामी। अरूप कुमार गोस्वामी जो हैं छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के जो है मुख्य न्यायाधीश हैं। और छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट जो है कहाँ स्थित है? तो छत्तीसगढ़ के जो है बिलासपुर में ये स्थित है। छत्तीसगढ़ के बिलासपुर में ये स्थित है छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट। और इसकी स्थापना जो है एक नवंबर 2000 को इसकी स्थापना हुई। आप सभी लोग याद रखिए, एक नवंबर 2000 को इसकी स्थापना हुई छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट की। और छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट कहाँ स्थित है? तो ये बिलासपुर में स्थित है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, वर्तमान में दिल्ली हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो दिल्ली हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये अभी हाल ही में बने हैं सतीश चंद्र शर्मा जो हैं ये दिल्ली हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। अगर बात की जाए दिल्ली हाई कोर्ट की, तो दिल्ली हाई कोर्ट की स्थापना जो है ये कब हुई? तो ये हुई इकतीस अक्टूबर उन्नीस को इसकी स्थापना हुई और ये भारत की राजधानी नई दिल्ली में स्थित है। आप लोग याद रखिए, 31 अक्टूबर उन्नीस को इसकी स्थापना हुई और भारत की नई दिल्ली में स्थित है दिल्ली हाई कोर्ट। और वर्तमान में जो है सतीश चंद्र शर्मा भी हाल ही में बने हैं मुख्य न्यायाधीश, तो इनको आप लोग याद रखिए। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन जो है, वर्तमान में गुवाहाटी हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो गुवाहाटी हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये अभी हाल ही में बने हैं नोंगबी कापम कोटेश्वर सिंह। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए गुवाहाटी हाई कोर्ट, तो गुवाहाटी हाई कोर्ट जो है ये असम के गुवाहाटी में स्थित है और इसके दायरे में कौन-कौन से राज्य आते हैं? तो पहला जो है ये असम आता है और दूसरा जो है अरुणाचल प्रदेश आता है। अरुणाचल प्रदेश जो है ये दूसरा राज्य है और तीसरा जो है नागालैंड है और चौथा जो है मिजोरम है। तो गुवाहाटी हाई कोर्ट के दायरे में जो है भारत के चार राज्य आते हैं, असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और मिजोरम। ये चार राज्य आप लोग याद रखिए जो कि गुवाहाटी हाई कोर्ट के दायरे में आते हैं और असम के गुवाहाटी में स्थित है गुवाहाटी हाई कोर्ट। और इसकी जो स्थापना है गुवाहाटी हाई कोर्ट की, ये कब हुई? एक मार्च 1948 को इसकी स्थापना हुई, आप सभी लोग याद रखिए। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट जो है, वर्तमान में गुजरात हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो गुजरात हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं कौन? तो ये हैं अरविंद कुमार। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए गुजरात हाई कोर्ट, तो गुजरात हाई कोर्ट कहाँ स्थित है? तो गुजरात के जो है अहमदाबाद में ये स्थित है। अहमदाबाद में ये गुजरात हाई कोर्ट स्थित है, आप लोग याद रखिए। और इसकी स्थापना जो है एक मई 1960 को इसकी स्थापना हुई, आप सभी लोग इसको याद रखिए। और गुजरात के अहमदाबाद में गुजरात हाई कोर्ट स्थित है और मुख्य न्यायाधीश जो हैं अरविंद कुमार हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन जो है, वर्तमान में हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं कौन? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा अजमत ए सैयद जो हैं अभी हाल ही में बने हैं हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, तो इनको आप लोग याद रखिएगा। अमजद ए सैयद जो हैं अभी हाल ही में बने हैं। और ये हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट कहाँ स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश की राजधानी जो शिमला है यहाँ पर स्थित है ये।
high court. तो आप लोग याद रखिए 25 जनवरी 1971 को इसकी स्थापना हुई। ये चीज़ भी आप लोग याद रखिए, 25 जनवरी 1971 को इसकी स्थापना हुई हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट की, और ये शिमला में स्थित है। और वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश जो हैं अजमत अली सैयद हैं, इनको आप याद रखिए। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन जो है, फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने दस फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। तो वर्तमान में जम्मू और कश्मीर लद्दाख हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो जम्मू और कश्मीर लद्दाख हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं पंकज मित्तल। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए जम्मू और कश्मीर लद्दाख हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई, तो जम्मू और कश्मीर लद्दाख हाई कोर्ट की स्थापना जो है ये हुई छब्बीस मार्च 26 मार्च 1928 को इसकी स्थापना हुई। और ये कहाँ स्थित है? तो ये ग्रीष्मकालीन में जो है श्रीनगर में रहता है और शीतकालीन में जो है जम्मू में रहता है। जम्मू और कश्मीर लद्दाख हाई कोर्ट जो है ये श्रीनगर जो है ग्रीष्मकालीन में रहता है और शीतकालीन में जो है ये जम्मू में रहता है। तो ये आप लोग याद रखिए। वर्तमान में जो है पंकज मित्तल जो है मुख्य न्यायाधीश हैं, आप इनको याद रखिए। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, वर्तमान में झारखंड हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो झारखंड हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं डॉक्टर रवि रंजन। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए झारखंड हाई कोर्ट कहाँ स्थित है, तो झारखंड के रांची में ये स्थित है। झारखंड की राजधानी रांची में स्थित है झारखंड हाई कोर्ट। अगर बात की जाए झारखंड हाई कोर्ट की स्थापना जो है कब हुई, तो ये हुई पंद्रह नवंबर, पंद्रह नवंबर 2000 को इसकी स्थापना हुई। आप सभी लोग याद रखिए। झारखंड हाई कोर्ट जो है झारखंड की राजधानी रांची में स्थित है और वर्तमान में डॉक्टर रवि रंजन जो है मुख्य न्यायाधीश हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है, वर्तमान में कर्नाटक हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो वर्तमान में कर्नाटक हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं कौन? तो ये इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऋतुराज अवस्थी जो हैं ये कर्नाटक हाई कोर्ट के जो है मुख्य न्यायाधीश हैं। और कर्नाटक हाई कोर्ट कहाँ स्थित है? तो कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में ये स्थित है और उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना हुई। आप सभी लोग याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, वर्तमान में केरल हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो केरल हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं एस मणि कुमार। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए केरल हाई कोर्ट कहाँ स्थित है, तो केरल के कोची में ये स्थित है। तो केरल के कोची में स्थित है केरल हाई कोर्ट। और केरल हाई कोर्ट के दायरे में कौन कौन से राज्य आते हैं? तो एक तो आता है केरल और दूसरा जो है ये आता है लक्षद्वीप, जो कि केंद्र शासित प्रदेश है। तो ये आप लोग याद रखिए, केरल हाई कोर्ट के दायरे में केरल और लक्षद्वीप आते हैं और लक्षद्वीप जो है ये केंद्र शासित प्रदेश है और केरल जो है एक राज्य है। और केरल हाई कोर्ट की स्थापना जो है ये कब हुई? तो ये हुई एक नवंबर, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को इसकी स्थापना हुई। ये आप सभी लोग याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, वर्तमान में मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश जो हैं ये हैं आर वी मलिमत। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
अगर बात की जाए मध्य प्रदेश हाई कोर्ट कहाँ स्थित है, तो मध्य प्रदेश के जबलपुर में ये स्थित है। मध्य प्रदेश के जबलपुर में स्थित है मध्य प्रदेश हाई कोर्ट। अगर बात की जाए मध्य प्रदेश हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई, तो मध्य प्रदेश हाई कोर्ट की स्थापना जो है 1 नवंबर 1956 को इसकी स्थापना हुई। ये आप सभी लोग याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15 जो है, वर्तमान में चेन्नई हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो चेन्नई हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं मुनीश्वर नाथ भंडारी। मुनीश्वर नाथ भंडारी जो हैं चेन्नई हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। और चेन्नई हाई कोर्ट के दायरे में कौन-कौन से राज्य आते हैं? एक तो आता है तमिलनाडु और दूसरा जो है ये आता है पुदुचेरी। ये सभी लोग आप लोग याद रखिए, पुदुचेरी जो है केंद्र शासित प्रदेश है और तमिलनाडु जो है राज्य है। ये दो आते हैं चेन्नई हाई कोर्ट के दायरे में। अगर बात की जाए चेन्नई हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई, तो चेन्नई हाई कोर्ट की स्थापना जो है 15 अगस्त अठारह में इसकी स्थापना हुई। अठारह को इसकी स्थापना हुई 15 अगस्त अठारह को चेन्नई हाई कोर्ट की। और चेन्नई हाई कोर्ट कहाँ स्थित है? तो ये तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में स्थित है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, वर्तमान में मणिपुर हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो मणिपुर हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं P V Sanjay Kumar. P V Sanjay Kumar जो है मणिपुर हाई कोर्ट के जो है मुख्य न्यायाधीश हैं। और मणिपुर हाई कोर्ट कहाँ स्थित है? तो मणिपुर की राजधानी इम्फाल में ये स्थित है। तो ये आप सभी लोग याद रखिए, मणिपुर की राजधानी इम्फाल में स्थित है मणिपुर हाई कोर्ट। और मणिपुर हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई? तो ये हुई 25 मार्च, 25 मार्च 2013 को इसकी स्थापना हुई। ये आप सभी लोग याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, वर्तमान में मेघालय हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो मेघालय हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं कौन? संजीव बनर्जी। तो संजीव बनर्जी जो हैं ये हैं मेघालय हाई कोर्ट के जो है मुख्य न्यायाधीश, तो इनको आप लोग याद रखिए। और मेघालय हाई कोर्ट कहाँ स्थित है? तो मेघालय की राजधानी शिलोंग में ये स्थित है। तो मेघालय की राजधानी शिलोंग में स्थित है मेघालय हाई कोर्ट, ये आप सभी लोग याद रखिए। और मेघालय हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई? 23 मार्च 2013 को इसकी स्थापना हुई। और इसके वर्तमान में जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये संजीव बनर्जी हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 18 है, वर्तमान में उड़ीसा हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो उड़ीसा हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं कौन? तो डॉक्टर एस मुरलीधर जो हैं ये उड़ीसा हाई कोर्ट के जो है मुख्य न्यायाधीश हैं। और उड़ीसा के ये कहाँ स्थित है? तो उड़ीसा हाई कोर्ट जो है उड़ीसा के कटक में स्थित है। तो उड़ीसा के कटक शहर में ये स्थित है उड़ीसा हाई कोर्ट। और उड़ीसा हाई कोर्ट की स्थापना जो है ये कब हुई? तो ये हुई 3 अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना हुई। वर्तमान में डॉक्टर एस मुरलीधर जो है मुख्य न्यायाधीश हैं, तो आप याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 19 है, वर्तमान में पटना हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो पटना हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं संजय कैरोल। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। पटना हाई कोर्ट जो है बिहार की राजधानी पटना में स्थित है और इसकी स्थापना जो है ये कब हुई? तो ये हुई दो सितंबर, 2 सितंबर 1916 को इसकी स्थापना हुई।
2 सितंबर 1916 में इसकी स्थापना हुई और बिहार की राजधानी पटना में स्थित है। और संजय कैरोल जो हैं वर्तमान में पटना हाई कोर्ट के जो है मुख्य न्यायाधीश हैं। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो है, वर्तमान में पंजाब हरियाणा चंडीगढ़ हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो पंजाब हरियाणा और चंडीगढ़ हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये अभी हाल ही में बने हैं, ये बने हैं कुलदीप सिंह। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। पंजाब हरियाणा और चंडीगढ़ हाई कोर्ट कहाँ स्थित है? तो ये चंडीगढ़ में स्थित है। और पंजाब हरियाणा चंडीगढ़ हाई कोर्ट के दायरे में कौन कौन से राज्य आते हैं? तो एक तो आता है पंजाब राज्य, दूसरा जो है हरियाणा राज्य और तीसरा जो है चंडीगढ़ केंद्र शासित प्रदेश आता है। तो तीन ये हैं, आप इनको याद रखिए। और पंजाब हरियाणा चंडीगढ़ हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई? तो ये हुई पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को इसकी स्थापना हुई। तो ये आप सभी लोग याद रखिए। और ये चंडीगढ़ में स्थित है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, वर्तमान में राजस्थान हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो राजस्थान हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं अभी हाल ही में बने हैं एस एस शिंदे जो हैं, ये राजस्थान हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं, तो इनको आप लोग याद रखिए। और राजस्थान हाई कोर्ट कहाँ स्थित है? तो ये राजस्थान के जोधपुर में स्थित है। तो राजस्थान के जोधपुर में स्थित है राजस्थान हाई कोर्ट, तो आप ये सभी लोग याद रखिएगा। अगर बात की जाए राजस्थान हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई, 21 जून उन्नीस सौ उनचास को इसकी स्थापना हुई, ये आप सभी लोग याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, वर्तमान में सिक्किम हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो सिक्किम हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं कौन? तो विश्वनाथ सोमधर जो हैं ये सिक्किम हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। और सिक्किम हाई कोर्ट कहाँ स्थित है? तो सिक्किम की राजधानी जो गंगटोक है यहाँ स्थित है सिक्किम हाई कोर्ट। अगर बात की जाए सिक्किम हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई, 16 मई 1975 को इसकी स्थापना हुई, तो ये आप सभी लोग याद रखिए 16 मई 1975 को इसकी स्थापना हुई सिक्किम हाई कोर्ट की। और सिक्किम की राजधानी गंगटोक में ये स्थित है। और वर्तमान में जो है विश्वनाथ सोमदर जो है मुख्य न्यायाधीश हैं, तो इनको आप याद रखिए। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23 जो है, वर्तमान में तेलंगाना हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो तेलंगाना हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं कौन? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा उज्जवल भुवन। तो उज्जवल भुवन जो है अभी हाल ही में बने हैं तेलंगाना हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, तो इनको आप लोग याद रखिए। और तेलंगाना हाई कोर्ट कहाँ स्थित है? तो तेलंगाना के हैदराबाद में ये स्थित है, हैदराबाद में ये स्थित है, तो आप सभी लोग याद रखिए तेलंगाना के हैदराबाद में ये स्थित है। और इसकी स्थापना जो है 1 जनवरी 2019 को इसकी स्थापना हुई तेलंगाना हाई कोर्ट की, तो ये आप सभी लोग याद रखिए। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन 24, वर्तमान में उत्तराखंड हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो उत्तराखंड हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं विपिन सांगी। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। विपिन सांगी जो हैं पहले जो है दिल्ली हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे, अब जो है उत्तराखंड हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये विपिन सांगी हैं, जो कि अभी हाल ही में बने हैं, तो इनको आप लोग याद रखिए। और उत्तराखंड हाई कोर्ट कहाँ स्थित है? तो उत्तराखंड के नैनीताल में ये स्थित है, तो उत्तराखंड के नैनीताल में स्थित है उत्तराखंड हाई कोर्ट। और इसकी स्थापना जो है 9 नवंबर 2000 को इसकी स्थापना हुई।
ये आप सभी लोग याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 25 जो है, इस वीडियो का लास्ट जो है, वर्तमान में त्रिपुरा हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन हैं? तो त्रिपुरा हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं ये हैं इंद्रजीत मोहंती। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और त्रिपुरा हाई कोर्ट कहाँ स्थित है? तो त्रिपुरा की राजधानी अगरतला में ये स्थित है। त्रिपुरा हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई? तो त्रिपुरा हाई कोर्ट की स्थापना जो है 26 मार्च 2013 को इसकी स्थापना हुई, ये आप सभी लोग याद रखिए। Thank you friends, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर किया करें। अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट किए, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।